तो अब होताएं आज जारी हो सकती है कॉंग्रेस की पहली लिस्ट, वाइनाट से राहूल गांधी का नाम तहे बताया जा रहा है, सुत्रों के वाले से बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं, जबकि त्रिवनंध पुरम से शशी थरूर चुनाव लड़ेंगे, सुत्रों के वाले से भी बड़ी जानकारी सामने आ रही है, जबकि दस राज्यों की गरीब 60 सीटों पर चर्चा हुई है, ये बड़ी जानकारी आपको दे रहे हैं, और देखें, आज कहा ये जारा है कि जो लिस्ट है कॉंग्रेस की पहली वो जारी हो सकती है, वाइनाट से राहूल ग अब इंतजार इस बात करेगा कि कॉंग्रेस कहां से किसको जो उतारती है अपने जीत के लिए अगाई जा रहे हैं कि दस राज्यों की गरीब 60 सीटों पर चर्चा हो चुकी है, जिन्होंने राहूल को 2019 में उनके ही घर से बे दखल कर दिया था, कॉंग्रेस की केंद्रेचुनओ समीति की मीटिंग में कॉंग्रेस सांसद राहूल गांधी की लोगसभा सीट फाइनल हो गई है, कॉंग्रेस की पहले लिष्ट में राहूल गांधी का नाम शामिल होगा, सूत्रों के मताबिक राहुल गांधी केरल की वायनाड लोगसभा सीट से एक बार फिर मैदान में होंगे लोगसभा चुनाओ को देखते हुए गुरुवार को कॉंग्रेस केंद्री चुनाओ समीती की बैठक हुई कहा जा रहा है कि बहुत जल्द कौंग्रेस की पहली लिष्ट जारी हो जाएगी स्मृती रानी से हार का सामना खरना पड़ा था वहीं वायनाट सीट पर राहुल गांधी ने जीत दर्च की थी अब राहुल के लिए सेव सीट मानी जाने वाली वायनाट पर भी अडंगा है इस बार राहुल का खेल खराब करने की कोशिश विपक्षी गठमंदर में कॉंग्रेस की ही सही योगी सीपी आई ने कर दी है सीपी आई को सफी लेफ्ट पार्टियों का समर्थन भी हासिल है वायनाट से सीपी आई अपने कैंडिडेट का एलान पहले ही कर चुकी है अमीदवार भी कोई छोटा मोटा चेहरा नहीं है सीपी आई यहां से पार्टी महासाजीब टी राजा की पत्नी एनी राजा को टिकट दे चुकी है केरल में लेफ्ट की अगवाई वाले LDF और कॉंग्रेस की अगवाई वाले UDF की लडाई जग चाहिर है लेकिन देश में कठवंदन के बावजूद सीपी आई ने राहूल गांधी की सीट तक को नहीं छोड़ा लेफ्ट के नेतार राहूल को सलाह भी दे चुके हैं कि वो वायनार्ट छोड़ दें आप लेफ्ट के खिलाफ आके लड़ेंगे तो क्या मेंसेज आप खुदी भेजेंगे इसलिए उनको अप्टे सीट के बारे में लुबारा सोचने की जरूरत है वाइनाड में चुनोती कितनी बड़ी है इसे जानने के लिए आपको 2019 के चुनाव में वाइनाड के नतीजे देखने चाहिए 2019 चुनाव में कॉंग्रेस के राहुल गांधी को 7,6,366 वोट मिले थे और उनका वोट पतिशक 25,13 था CPI मैदान में पिछली बार भी थी लेकिन राहुल गांधी ने बड़ी जीत दर्च की थी इस बार गठबंदन के बावजूद CPI ने बड़े और मजबूत चहरे को सामने उतार कर ये साफ कर दिया कि राहुल को कोई वाक ओवर नहीं मिलेगा वाइनाट से चुनाओ लड़ना राहुल की मजबूरी है क्योंकि अमेठी में उनकी लड़ाई वाइनाट से ज़्यादा मुश्किल है इसलिए राहुल गांधी भारत जोड़ू नयायात्रा के दोरान अमेठी तो गए लेकिन चुनाओ लड़ने के संकेत नहीं दिये थे टीम